तो चलिए इसके साथ खबरों में आगे बढ़ते हैं। अयोध्या में 22 जनवरी को भगवान श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा का भव्य कार्यक्रम होगा। इसे लेकर देश में उत्साह का माहौल है। सिरसा में भी इस पल को ऐतिहासिक बनाने के लिए पूर्व गृह राज्य मंत्री विधायक एवं एचएलपी सुप्रीमो गोपाल कांडा और वरिष्ठ BJP नेता Gobind Kanda की ओर से भव्य कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार कर दी गई है। आपको बता दें कि 22 जनवरी को सिरसा में विशाल शोभा यात्रा निकाली जाएगी। ये शोभा यात्रा बेगू रोड स्थित महाराजा अग्रसेन स्कूल से शुरू होगी और श्री तारा कुटिया पहुंचकर संपन्न होगी। दरअसल प्रधानमंत्री के आह्वान पर सिरसा के घर घर में दीपावली मनवाने के लिए विधायक गोपाल कांडा ने भी अनोखी पहल की है। विधायक की ओर से सिरसा विधानसभा के सभी 31 वार्डों और 31 गांवों में घर घर पर भगवान श्री राम का प्रसाद वितरण किया जाएगा। प्रसाद के इस पैकेट में पांच दीपक, बत्ती, तेल, माचिस और भगवान श्री राम का एक कैलेंडर प्रत्येक घर में भेजा जाएगा, जिससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील के अनुसार हर घर में दीपावली की तरह रोशन से जगमग हो सके और साथ ही हर घर में एक खुशी का माहौल बिल्कुल दिवाली की तरह देखने को मिल सके और साथ ही दीप जलाकर भगवान श्री राम का स्वागत हो। इसे लेकर वरिष्ठ BJP नेता Gobind Kanda ने श्री बाबा तारा कुटिया में सेवकों की ओर से की जा रही प्रसाद की पैकिंग के कार्य का निरीक्षण भी किया और सभी सेवकों को तेजी से काम करने और अभियान को सफल बनाने में सहयोग देने की अपील भी की है।
22 जनवरी की ऐतिहासिक तिथि का इंतजार पूरे भारतवासियों को है। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का इंतजार लोग कर रहे हैं और इस दिन प्रधानमंत्री के आह्वान पर दीपावली मनाने का जो तरीका है वो अपने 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 ढंग से लोग देख रहे हैं कि किस प्रकार से इस दिवाली को ऐतिहासिक बनाया जाए और ज्यादा भव्य बनाया जाए, दिव्य बनाया जाए। न केवल भारत में बल्कि विदेशों से भी ऐसे समाचार आ रहे हैं, वहां भी लोग तैयारियों में जुटे हैं इस दिन को ऐतिहासिक बनाने के लिए। सिरसा की तारा बाबा कुटिया में भी एक बड़ा आयोजन चल रहा है। प्रधानमंत्री का आह्वान है और साथ-साथ लोग भी जुटे हुए हैं। ये देख सकते हैं किस प्रकार से राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में होगी, लेकिन सिरसा में भी दीपावली मनाई जाएगी। इक्यावन हजार दीपों से सिरसा का घर घर जगमगाएगा। इस तरह की तैयारियां चल रही है। इस प्रकार के विशेष डिब्बे जो है वो बनाए गए हैं, जिनके अंदर जो है पांच दीपक सजाए गए हैं, तेल की शीशी है और साथ-साथ अगर बात करें तो कैलेंडर और दूसरी तमाम चीजें जो है इसमें रखी गई हैं और इनका जो है वो एक तरह से उद्घाटन होगा। कल से इनका वितरण कार्यक्रम शुरू होगा और जिस प्रकार की 22 जनवरी को ऐतिहासिक तिथि बनाने की बात चल रही है, दीपावली मनाने की बात चल रही है, उसी को लेकर सभी राम सेवक यहाँ तारा बाबा कुटिया में जुटे हुए हैं। हमारे साथ इस पूरे कार्यक्रम के मुख्य संयोजक, मुख्य कर्ता धर्ता और श्री बाबा तारा कुटिया के मुख्य सेवक Gobind Kanda हैं। इनसे जानते हैं कि इस उत्सव को किस प्रकार से भव्य और दिव्य बनाने के लिए वे जुटे हुए हैं। गोविंद जी, स्वागत है आपका Haryana News में। इस दिन को ऐतिहासिक बनाने के लिए हर भारतीय जुटा हुआ है, प्रधानमंत्री ने भी आह्वान किया है, आप किस प्रकार की तैयारियां कर रहे हैं?
सबसे पहले तो आपका स्वागत है Haryana News का, तिवारी जी का, साथ में विकास जी का। देखिए, पूरे भारतवर्ष में नहीं पूरे वर्ल्ड में एक ऐसी ऐतिहासिक दीपावली बनने की तैयारी जा, की जा रही है और 22 जनवरी को एक ऐतिहासिक दीपावली बनेगी। हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जी की एक सोच थी कि मैं राजनीतिक से हटकर काम करूंगा। राजनीतिक में लगे सभी लोग करते हैं, राजनीतिक प्रोग्रेस देश की हर चीज़ों की चलती रहती है, लोग अलग-अलग की बातें करते रहते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जी की जो एक सोच है कि मैं सामाजिक, सोशल, धार्मिक ये सभी सेवाएं करूंगा। तो एक भारतवर्ष के अंदर पहले प्रधानमंत्री आए हैं मोदी जी, जिन्होंने एक सभी सामाजिक, सोशल और धार्मिक चीज़ों को लिया है। उन्होंने पहले दिव्य काशी, भव्य काशी की, महाकाल किया। आज हमारी योगा पूरे वर्ल्ड में है, आज हमारी गीता जयंती पूरे वर्ल्ड में है। आज पूरा कोई सोच नहीं सकता था कि एक सपना साकार किया उन्होंने राम मंदिर का। तो राम मंदिर के लिए भारत में नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर एक ऐसी लहर चली हुई है लोगों में, घर घर में राम, घर घर में राम, सुबह शाम दोपहर आप टीवी देखेंगे या बच्चों को देखेंगे, घर में किसी को भी औरतों को देखेंगे तो वो गुनगुना रहे हैं, राम राम करी जा रहे हैं, 22 तारीख का इंतजार कर रहे हैं और एक ऐतिहासिक दिवाली बनने जा रही है। उसी दिवाली को साझा करते हुए भाई गोपाल कांडा जी की सोच थी कि मैं मेरे सिरसा वासियों को, मेरे परिवार के सदस्यों को, मैं उनके साथ एक साझा दिवाली बनाना चाहता हूं, लेकिन मैं कहाँ घर घर में नहीं पहुंच सकता। मैं घर घर को, उन परिवारों को मेरे साथ साझा करना चाहता हूं, एक ऐतिहासिक दिवाली बनाना चाहता हूं। उनकी सोच को मैं भी प्रणाम करता हूं। उनको देखते हुए भाई गोपाल कांडा जी के उन्होंने एक निर्णय लिया कि मैं घर घर तक मैं पहुंचूंगा, मेरे परिवारों के साथ साझा होकर मैं ऐसी ऐतिहासिक भगवान राम की दीपावली बनाऊंगा कि लोग देखेंगे। तो उन्होंने इक्यावन हजार अपने ये डब्बे तैयार किए हैं, इक्यावन हजार भगवान राम के कैलेंडर तैयार किए हैं कि वो घर घर तक पहुंचे और ये भगवान राम का प्रसाद है।
और बाबा तारा जी का प्रसाद है कि यहाँ से कुटिया से निकलेगा कि भाई गोपाल कांडा जी की सोच थी कि मैं मेरे परिवारों के साथ साझा होकर दिवाली मनाऊं और एक राम जी की अखंड ज्योत यहाँ से जो जले पूरे अयोध्या के बाद अगर नंबर आए तो सिरसा का नंबर आए, उनकी सोच थी। तो उन्होंने वो आज ये डब्बे बन रहे हैं, पैकिंग हो रही है, काम चल रहा है। कल भाई गोपाल कांडा जी अपने हाथ से ये वितरण शुरू करेंगे और घर घर तक ये दीपक चलेंगे जाएंगे।
एक विशाल शोभा यात्रा के लिए भी आपने कई बार प्रयास किए हैं। पूरी सिरसा की जो सर्व समाज है, कई जो संगठन है, उनसे आपने संपर्क साधा है, क्या कहेंगे?
देखिए, भाई गोपाल कांडा जी ने भगवान राम को पूरी दुनिया में राम राम था और पूरे सिरसा में राम राम करने के लिए एक ऐतिहासिक सोच थी उनकी। उन्होंने एक ऐतिहासिक शोभा यात्रा का यहाँ से निर्णय लिया और निर्णय लेने के बाद सर्व समाज से बात करी गई, सोशल समाज से, धार्मिक समाज से, सामाजिक समाज से और बिजनेस में बात करी गई, सभी से लोगों को साथ लिया और उन्होंने सबसे बात करके एक ऐतिहासिक शोभा यात्रा को निकालने का निर्णय लिया कि सभी शहरवासी मेरे सांझे होके, मेरे साथ होके, मेरे परिवार के सदस्य साथ चलें। तो उन्होंने एक ऐतिहासिक शोभा यात्रा का मन बनाया और वो ऐतिहासिक शोभा शोभा यात्रा श्री महाराजा अग्रसेन स्कूल से निकलकर श्री बाबा तारा कुटिया पहुंचेगी, जिसके अंदर हाथी, घोड़े, झांकियां और बहुत कुछ होगा। लोग देखेंगे कि ऐतिहासिक शोभा यात्रा जो मेरी ख्याल हरियाणा में इतनी बड़ी कभी शोभा यात्रा नहीं होगी, जो 22 तारीख को यहाँ से निकलेगी और पूरा शहर उस शोभा यात्रा की शोभा बढ़ाने के लिए जो उनके मन में उत्साह है, मैं देख रहा हूँ कि भाई गोपाल कांडा जी ने जो निर्णय लिया है, हम उनका साथ देंगे, उनके साथ चलेंगे और एक साझा प्रोग्राम, सामूहिक प्रोग्राम, सभी संस्थाएं इसके अंदर, सर्व समाज की झांकियां इसके अंदर वहां से चलेगी जो तारा बाबा कुटिया पहुंचेगी। यहाँ पहुंचने के बाद एक भजन संध्या का आयोजन होगा। इक्कीस हजार दीपक लगाकर तारा बाबा कुटिया सजाई जाएगी। उसके अंदर एक एक दीपक साझा करेंगे लोग, दीपावली की तरह मनाएंगे और यहाँ भंडारा चलेगा।
रामलला के जो विग्रह का प्राण प्रतिष्ठा समारोह अयोध्या में है, सिरसा में भी आपने एक इकतीस फुट की प्रतिमा और एक और प्रतिमा बनाई है, उसके लिए क्या कहेंगे?
देखिए, एक ग्यारह फुट की प्रतिमा हमारी शोभा यात्रा के साथ चलेगी, जो उसकी शोभा यात्रा की शोभा आशीर्वाद देते हुए भगवान राम चलेंगे हमारे साथ। और वो यहाँ पहुँचने के बाद यहाँ इकतीस फुट की जो प्रतिमा बनने जा रही है उसका अनावरण होगा और पटाखे चलेंगे। लोगों में खुशी की लहर है कि भगवान राम यहाँ आ रहे हैं। भगवान राम अयोध्या की तरह यहाँ उस दिन सिरसा सजेगा, अयोध्या की तरह यहाँ ऐतिहासिक शोभा यात्रा होगी, अयोध्या की तरह कुटिया सजाई जाएगी।
गोविंद जी, एक सवाल अलग हटके इससे कि जुड़ा हुआ इसी से ही है। आप मुख्य सेवक हैं तारा बाबा कुटिया के, लेकिन आप वरिष्ठ भाजपा नेता भी हैं। विपक्षी पार्टियों ने, विशेष रूप से कांग्रेस ने और अन्य पार्टियों ने निमंत्रण ठुकरा दिया है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? अयोध्या में नहीं पहुंच रहे।
ये किस्मत की बात होती है, विनाश काले विपरीत बुद्धि।
मैं भाजपा का एक छोटा सा वर्कर हूँ, लेकिन मैंने कोई पार्टी के नाते ये काम नहीं किया। ये मेरा परिवार है सिरसा, और मुझे पूरे सिरसा वासी जानते कि मैं बाबा तारा कुटिया का मुख्य सेवक हूँ। यहाँ से धार्मिक आयोजन जब सिरसा में शुरुआत हुई थी तो वो तारा बाबा कुटिया से निकले थे और हमने सिरसा वासियों को हमारा परिवार समझा है। परिवार की तरह हम सेवा करते हैं, कोई राजनीतिक नहीं करते। हमने भी सभी को निमंत्रण दिया है, सभी पार्टियों को निमंत्रण दिया है, सभी लोगों को निमंत्रण दिया है कि आप साझा आएं, लेकिन विनाश काले विपरीत बुद्धि, अगर वो वो क्या कहते हैं, उनके मुंह में तो राम राम है और बगल में वो छुरी रखकर चल रहे हैं। तो ये सिरसा वासी भी जानते हैं भी उनको अगर वो आज राम को ठुकराएंगे, आज राम तो लोग उनको ठुकरा देंगे। ये तो।
ये थे हमारे साथ Gobind Kanda जी और बता रहे थे कि किस प्रकार से सिरसा के विधायक गोपाल कांडा ने भव्य रूप से दीपावली 22 जनवरी को मनाने के लिए तैयारियां की है। हम आपको दिखा सकते हैं अभी भी कितने लोग जो हैं इस कार्य में जुटे हुए हैं। एक प्रसाद के रूप में यह जो घर घर तक इसे पहुंचाया जाएगा और एक नहीं इक्यावन हजार घरों तक इन दीपकों को और तेल को और साथ साथ जो बत्ती जो बनाई गई है जो प्रज्वलित की जाएगी उस उस दौरान ज्योत प्रज्वलित की जाएगी, घर घर में दीप मालिका होगी, उसके लिए भव्य रूप से तैयारियां चल रही हैं और लगातार एक बड़ा उत्सव बनाने के लिए हर जन जन से संपर्क साधा जा रहा है और एक बड़े पैमाने पर इसे मनाए जाने के लिए इक्यावन हजार घरों तक यह पहुंचे, इस प्रकार की कोशिश की गई है। और कल से जो है इसका जो वितरण है इन प्रसाद के रूप में इनका वितरण जो है कल से शुरू होगा और विधायक और हरियाणा लोकहित पार्टी के प्रमुख गोपाल कांडा इसका, इसकी शुरुआत करेंगे। कैमरामैन विकास के साथ अमित तिवारी।